हाँ तो नमस्कार जी, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ बहुत बढ़िया होंगे। आप सभी लोग जब मुझे कॉल करके कहते हैं गुरुजी साई ना हमारा मैथ का पेपर होने वाला है और मुझे बहुत डर लग रहा है, सर आप कुछ ऐसा कीजिए, हम बहुत कमजोर हैं मैथ में, और सर कुछ ऐसा कीजिए कि हम कम से कम मैथ में पास कर जाएँ। तो प्यारे बच्चों, जो भी कमजोर छात्र हैं उसके लिए ये वीडियो तो एकदम हंड्रेड परसेंट जरूरी है। अगर आप मैथ में थोड़े से भी कमजोर हैं तो आपको इस वीडियो को पूरा देखना चाहिए। अगर आप अच्छे हैं मैथ में तब तो आपके लिए और अच्छी बात है कि और ये और अच्छा हो जाएगा। कहते हैं कि इसमें प्यारे बच्चों मैंने आपके लिए, है ना, मैंने आपके लिए पचास क्वेश्चंस ऐसे बताए हैं जिनमें से पचास में से पंद्रह प्रश्न आपकी दोनों पाली में रहेंगे। इसकी सौ प्रतिशत है बच्चों ना, सौ प्रतिशत। मैं ये शब्द बहुत कम यूज करता हूँ, ठीक है ना। मैं आज इसलिए यूज कर रहा हूँ क्योंकि सच में आप इस वीडियो को जब पूरा देखोगे तो आप खुद बोलोगे हाँ सर, इसमें से पंद्रह क्वेश्चन जो है सौ प्रतिशत एग्जाम में आते हैं। हर एग्जाम में दो हज़ार अठारह का खाली छोड़ के हर एग्जाम में ऐसे टाइप के क्वेश्चंस आते हैं, ठीक है ना। आप इस वीडियो को पहले अपना देख लीजिए पूरा। अगर आपको ये वीडियो पूरा पसंद आता है तो सबसे पहले आप अपने सबसे अच्छे दोस्त को भेजिए। और देखिए, अगर आपका एक शेयर किसी बच्चे को मैट्रिक के एग्जाम में मैथ में अच्छा स्कोर करने के लिए प्रोत्साहित करता है तो इससे और अच्छी बात क्या हो सकती है, ठीक है ना। तो मैं आपको 50 क्वेश्चन बताऊंगा, आप इस वीडियो को पूरा देखने के बाद बोलोगे हाँ सर बिल्कुल। कहते हैं कि बिहार बोर्ड मैट्रिक परीक्षा 2023, अब बिहार में कोई बच्चा मैथ में फेल नहीं होगा, है ना। अगर ऐसी वीडियोस देख लेंगे ना तो सही में आप मैथ में फेल नहीं कर सकते हैं। कहते हैं बच्चों की है ना कि आपको कितना आता है ये भी आप देख लीजिए कि आपको है ना, आपको कितना आता है। कमजोर छात्र सबसे पहले देखें, यानी कमजोर छात्र के लिए वीडियो बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि आप लोग कॉल करके कहते हैं सर हमारे लिए भी कुछ कीजिए। तो आइए हम शुरू करते हैं स्टार्टिंग से। हो सकता है कि अगर आपकी मैथ अच्छी है तो आपको पचास में से पचास नंबर आता हो, पचास में से पचास क्वेश्चन आपको आता हो, अगर आप बहुत अच्छे स्टूडेंट हैं तो। हो सकता है कि देखो, मैं ना ऐसे नहीं कि सारे स्टूडेंट पढ़ने में बहुत अच्छे होते हैं, बहुत सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं जो मैथ में वीक होते हैं, और ऐसा भी नहीं कि सारे वीक होते हैं, ठीक है ना। तो आप इस वीडियो को पूरा देखें, अगर आप अच्छे हैं तो आपको पचास से पचास आना चाहिए। मैंने आपके लिए मेहनत की, अपने खुद से मैंने सारे प्रश्नों को लिखा है, देखिए ध्यान से, है ना। ये आपके सामने पचास क्वेश्चन है जिनमें से आपके लिए पचास क्वेश्चन में पहले बच्चों पंद्रह क्वेश्चन आपके एग्जाम में पक्के आएंगे। स्टार्ट करते हैं, चलिए शुरू करते हैं सबसे पहले क्वेश्चन से और देखते हैं सबका आंसर को। पहला क्वेश्चन सबसे पहला क्या आता है जो आपके एग्जाम में आ सकता है, फर्स्ट क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन लिखा गया है कि पाई कौन सी संख्या है, ध्यान रखना पाई जब आप जाना, आप जब जाओगे एग्जाम देने के लिए चौदह फरवरी के दिन तो ये क्वेश्चन आपको मिलेगा, पाई एक अपरिमेय संख्या है ना। आप लोग आंसर करते रहना मेरे साथ में। बाईस बट्टा सात कौन सी संख्या है, तो बाईस बट्टा सात एक परिमेय संख्या है। पूरे क्वेश्चन को आप देखना ध्यान से। आप अगर कमजोर स्टूडेंट हैं तो आप इसको आंसर को कैसे हुआ नहीं हुआ वो छोड़िए, आप किसी भी तरह से इसको रट लीजिए कि सर हाँ पाई एक अपरिमेय संख्या है, बाईस बट्टा सात एक परिमेय संख्या। अगला क्वेश्चन देखिए, यदि पी और क्यू दो आभास संख्या है तो इनका मौसम क्या होगा। आपको पता है ना कि दो आभास संख्या पी और क्यू बोला गया है, हो सकता है आपके एग्जाम में ए और बी बोले तो दो आभास संख्या का मौसम हमेशा वन होता है। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया कि दो से दो या दो से अधिक आभास संख्याओं का मौसम क्या होता है।
दो या दो से अधिक आभास संख्याओं का मौसो एक होता है, ये आपकी पहली पाली या दूसरी पाली में आएगा। अगला क्वेश्चन क्या आता है कि दो क्रमिक सम संख्या का मौसो क्या होता है? दो क्रमिक सम संख्या का मौसो अगर आपको आता है तो आप आंसर करते रहिए मन में, दो होता है। अगला क्वेश्चन देखिए कि दो परिमेय संख्या के बीच में कितनी परिमेय संख्या होती है? सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन खाली मैंने लिखा है। दो परिमेय संख्याओं के बीच में कितनी होती हैं? तो अनंत परिमेय संख्या होती है। आप ऐसो अगला क्वेश्चन आता है कि किसी धनात्मक पूर्णांक ए बी के लिए ए बी का मौसो और गुना ए बी का लॉसो किसके बराबर होता है? आप अक्सर देखे होंगे इस क्वेश्चन को, किसके बराबर होता है? तो ए गुना बी के बराबर होता है। अगला क्वेश्चन आता है कि महत्तम समावर्तक ए बी और लघुत्तम समावर्तक ए बी बराबर क्या होता है? बीच में गुना दिया, यानी कि आपसे ये पूछा गया, सेम क्वेश्चन है लेकिन पूछने का तरीका अलग है कि महत्तम ए बी का महत्तम और ए बी का लघुत्तम दोनों का गुना करेंगे तो किसके बराबर होगा? तो ये ए गुना बी के बराबर होता है, ए गुना बी के बराबर होता है। अगला क्वेश्चन आता है कि यूक्लिड विभाजन एल्गोरिथम दो धनात्मक दो धनात्मक पूर्णांकों के निम्न में से किसे परिकलित करने का तरीका है? यानी यूक्लिड विभाजन से आप क्या निकालते हैं? तो हम इसमें निकालते हैं मौसो। क्या निकालते हैं? मौसो, यानी हम कह सकते हैं एचसीएफ ज्ञात करते हैं। अगला क्वेश्चन आता है कि किसी पूर्णांक पी के लिए प्रत्येक सम पूर्णांक का रूप कौन सा है? सम पूर्णांक का रूप कौन सा है? अगर पूर्णांक हमारा p है तो सम पूर्णांक होता है दो से कटता है ना, कोई भी पूर्णांक दो से कटता है तो दो पी कहेंगे। अगर p है तो यहां पर आपका दो पी हो जाएगा। क्या हो जाएगा? दो पी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन क्या लिखा गया है कि द्विघात बहुपद के शून्यकों की संख्या होती है। अगला ये क्वेश्चन कॉमन है, हम इन्हें कहते हैं कॉमन क्वेश्चन जो बार बार पूछे जाते हैं। ऐसे 50 क्वेश्चन है जिनमें से 15 आपके एग्जाम में पक्के आएंगे, बस आपको पूरे अच्छे से देखना है। द्विघात बहुपद के शून्यकों की संख्या दो होती है। एक घात वाला बहुपद क्या कहलाता है? एक भा ना एक घात वाला जो बहुपद है वह रेखिक कहलाता है। क्या कहलाता है? रेखिक। अगला क्वेश्चन ध्यान से देखना, त्रिघात बहुपद का व्यापक रूप बार बार पूछा जा रहा है। तो त्रिघात बहुपद का क्या होता है? A x cube plus b x का स्क्वायर प्लस में सी एक्स प्लस का डी। अगला क्वेश्चन देखना, एक द्विघात समीकरण a x square plus b x plus c के मूल बराबर हैं, मूल बराबर हैं तो मूल का सूत्र क्या होगा, यानी कि मूल कैसे निकलेगा अगर मूल बराबर हो तो? मैंने आपको सिखाया होगा कि मूल बराबर हो जाएगा माइनस बी बटा टू ए। क्या हो जाएगा? माइनस बी बटा टू ए। किसी भी तरह से आपको इस क्वेश्चन को याद कर लेना है अगर आप एक कमजोर छात्र हैं तो। अगला आता है कि यदि समांतर श्रेणी का सामान्य पद फाइव एन माइनस सेवन है तो इसका सार्व अंतर क्या होगा। देखिए ऐसा क्वेश्चन आपके एग्जाम में एक ठो रहेगा, हो सकता है यहाँ पर फाइव एन के जगह पर थ्री एन माइनस फाइव दे दे या कुछ भी दे दे। तो देखिए सार्वंतर का मतलब होता है जो एन के पास है वही सार्वंतर होगा, ध्यान रखिएगा जो एन के पास है वही सार्वंतर होगा, यानी आपका सार्वंतर यानी डी का मान पांच हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके एग्जाम में ऐसा आएगा कि समांतर श्रेणी इसका दसवां पद। देखिए ये क्वेश्चन कितना बार रिपीट किया, आप खुद बोलिए, बोलेंगे हाँ सर ये बहुत रिपीट करता है। तो इसका दसवां पद अगर आप निकालेंगे तो ए दस बराबर होता है ए प्लस का नौ डी, ए का मान दो प्लस में नौ गुना डी का मान सात में से दो गया।
तो पाँच, दो प्लस में पैंतालीस बराबर आपका आंसर सैंतालीस, ठीक है। अगर आप एक कमजोर छात्र हैं इस क्वेश्चन को अच्छे से देख लीजिए, इसका 47 होता है, ये बार बार क्वेश्चन पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन क्या आता है कि यदि समांतर श्रेणी का प्रथम पद ए है और सार्वअंतर डी है तो उसका एन पदों का योग बताइए, यानी आपसे पूछा गया फार्मूला एन पदों का योग, यानी कि एस एन आपसे पूछा गया है, तो आप लिखेंगे एस एन बराबर एन बटे two, two A plus N minus one into D. ये क्वेश्चन रिपीट करता है और ये क्वेश्चन सबसे अधिक रिपीट करता है कि निम्नलिखित में से कौन एपी है। देख लीजिए इस क्वेश्चन को, पक्का ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में रहेगा, कौन सा एपी है, ठीक है ना। तो इसमें एपी ऑप्शन नंबर डी वाला है क्योंकि इसका सार्वंतर समान है, ऑप्शन नंबर डी सही है। चलिए देखिए उन्नीस नंबर क्वेश्चन में क्या है कि इसका ग्यारहवां पद बताइए, इस एपी का ग्यारहवां पद क्या है, और बहुत बच्चों को इसका आंसर सीधे याद रहता है। इसका ग्यारहवां पद क्या है, मैंने अपने से लिखा है सारे क्वेश्चन को क्योंकि ताकि आपको फील आए कि हाँ ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। ग्यारहवां पद को लिखते हैं, है ना, ए ग्यारह को हम क्या बोलेंगे, ए प्लस का ए प्लस का दस डी बोलेंगे। तो ए का मान क्या है, माइनस तीन, ए प्लस दस डी बोलेंगे, ए का मान है माइनस तीन प्लस में दस गुना डी निकाल के देख लीजिए, डी निकालेंगे माइनस एक बटा दो माइनस माइनस प्लस में तीन, तो माइनस ये हो गया यहाँ पर आपका माइनस एक प्लस का हो गया छः, तो पाँच बटा दो डी है आपका पाँच बटा दो, और पाँच बटा दो यहाँ बैठाएंगे तो आपका यहाँ से निकल जाएगा पाँचों पच्चीस, तो माइनस तीन और प्लस पच्चीस बराबर आपका आंसर बाईस आएगा। क्या आएगा, बाईस आएगा। अगला क्वेश्चन ध्यान से देखिएगा, अगला क्वेश्चन है कि दो समरूप त्रिभुज के क्षेत्रफल का अनुपात अगर नौ चार है तो उनकी संगत भुजाओं का अनुपात बताओ। संगत भुजाओं का अनुपात पूछा है, क्षेत्रफल दिया है, एक क्वेश्चन ऐसा फिक्स रहेगा, याद रखिएगा, यहां अगर कुछ चेंज हो सकता है लेकिन रहेगा। अगर हमारा अगर हमारा समरूप त्रिभुज के क्षेत्रफल का अनुपात नौ चार है तो उनकी संगत भुजा, <clears throat> तो भुजा कैसे निकालेंगे, तो भुजा निकालेंगे नौ चार है तो तीन दो। ध्यान दीजिए कमजोर छात्रों के लिए जरूरी है क्योंकि ये क्वेश्चन पक्का रहेगा, जो लोग अच्छे हैं उसको तो पहले से ही आता है, जो अच्छे हैं उसको तो ये सब एकदम बच्चा वाला क्वेश्चन आपके लिए हो सकता है कि यहाँ पर नौ चार के जगह पर कर दे सोलह पच्चीस, क्या कर दे सोलह पच्चीस, तो आपको कोई दिक्कत नहीं है, आपको अच्छे से पता है कि सोलह पच्चीस कर देगा सर तो सोलह का चार और पच्चीस का पाँच निकल जाएगा, ठीक है, तो आपको हंड्रेड परसेंट मालूम ही है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, किसका कथन है, है ना, किसका कथन यह है कि दो समान कोणिक त्रिभुजों में उनकी संगत भुजाओं का अनुपात सदैव समान होता है, ऐसा किसने बोला था? इसका कथन है कि दो समान कोणिक त्रिभुजों में उनकी संगत भुजाओं का अनुपात सदैव समान होता है, ऐसा कथन किसका था? तो आप बोलेंगे सर ये कथन है थेल्स का। किसका? थेल्स साहब का ये कथन है। बार बार क्वेश्चन पूछा जाता है थेल्स साहब का। अगला क्वेश्चन देखिए ये आता है कि यदि त्रिभुज एबीसी में एसी स्क्वायर बराबर AB square plus BC square है तो एंगल बी का मान क्या होगा? एंगल बी का मान क्या होगा? तो आपको सीधे याद रखना है कि इसका बी का मान 90 डिग्री होगा, ठीक है ना। अगर आपको थोड़ा सा मैथ कमजोर है तो इस वीडियो को आप दो बार देख लीजिएगा कम से कम, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, सभी वर्ग होते हैं, ये क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है, सभी वर्ग क्या होते हैं? सभी वर्ग समरूप होते हैं। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है कि दो समरूप त्रिभुज की भुजाओं का अनुपात चार नौ है, यहाँ भुजा का अनुपात चार नौ दिया है, तो इन त्रिभुजों के क्षेत्रफल का अनुपात बताइए। तो आपको पता है ना कि अगर भुजा दिया है और आपको क्षेत्रफल चाहिए तो चार नौ दिया है, चार नौ का स्क्वायर करेंगे तो सोलह अनुपात इक्यासी आएगा। क्या आएगा? सोलह अनुपात इक्यासी आएगा, सोलह अनुपात इक्यासी। अगला क्वेश्चन देखिए, बिंदु बिंदु दो और माइनस पांच में भुज का मान, ये क्वेश्चन पक्का आपके एग्जाम में रहेगा, लेकिन हाँ यहाँ पर चेंज हो सकता है, ठीक है ना। तो भुज का मान मतलब पहला वाला भुज होता है, पहला वाला भुज होता है तो भुज का मान दो आंसर सही होगा। भुज का मान क्या होगा? दो। अगर कोटि पूछेगा तो कोटि दूसरा वाला होता है। अगर इसी क्वेश्चन में हम कोटि पूछें तो कोटि माइनस पाँच होगा। आपको हम एक सवाल देते हैं, आप यहाँ पर माइनस आठ और ग्यारह में में भुज का मान कमेंट बॉक्स में लिखिएगा कि भुज क्या होगा, ठीक है, कमेंट बॉक्स में लिखिएगा। अगला क्वेश्चन है कि मूल बिंदु का निर्देशांक, ठीक है, ये क्वेश्चन देखने में देखो आपको लगता होगा सर बच्चा वाला क्वेश्चन है, हाँ अगर आपका मैथ बहुत अच्छा है तो आपको ये क्वेश्चन बच्चा वाला लगता होगा, लेकिन जिसका मैथ अच्छा नहीं है उससे पूछिए, ये भी क्वेश्चन उसको भारी लगता है। मूल बिंदु का निर्देशांक जीरो कॉमा जीरो होता है, इसलिए अपने सबसे अगर आपका अगर ऐसा कोई दोस्त है जिसका मैथ कमजोर है तो उसको ये है ना ये वीडियो अभी शेयर कर दीजिएगा, आप पहले पूरा देख लीजिए। <clears throat> कहते हैं बिंदु चार और है ना तीन और माइनस चार किस चतुर्थांश में है, तो आप समझ सकते हैं कि पहला आपका प्लस है और दूसरा माइनस है, पहला प्लस और दूसरा यानी एक्स प्लस और माइनस कहाँ पर होता है, तो ये आपका चतुर्थ चतुर्थांश में होगा। ये क्वेश्चन आपके एग्जाम में फिक्स एगो रहेगा, लेकिन क्या हो सकता है कि यहाँ पर चेंज हो जाएगा। अगर यहाँ पर अगर चेंज कर दें, जैसे एग्जाम में यहाँ पर लिख देगा कि माइनस तीन और माइनस पाँच, तो आपको पता होना चाहिए इसका आंसर क्या होगा, ठीक है। तो नीचे कमेंट बॉक्स में लिखिएगा माइनस तीन और माइनस पाँच रहेगा तो क्या होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, मूल बिंदु से बिंदु एक्स वाई की दूरी, मूल बिंदु से बिंदु एक्स वाई की दूरी कैसे होगी, तो है ना मूल बिंदु से बिंदु एक्स वाई की दूरी होता है एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर, एक्स स्क्वायर और प्लस होता है वाई स्क्वायर। अगला क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन बार बार पूछा जाता है कि बिंदुओं माइनस एक तीन और माइनस पाँच सात के बीच की दूरी, इसके बीच की दूरी बताना है, बिंदुओं की बीच की दूरी। तो आपको मालूम है ये क्वेश्चन कितना फेमस है और बहुत बच्चों को याद है कि इसका आंसर चार रूट दो होगा, है ना, है ना। बहुत बार क्वेश्चन आता है और ये सीधा आपके एग्जाम में बिना मान बिना कुछ चेंज किए सीधे आ जाता है, ठीक है। तो यहाँ से क्या करेंगे, रूट के अंदर में ये एक्स वन है, ये वाई वन है, ये एक्स टू है, ये वाई टू है, तो एक्स टू यानी कि माइनस पाँच माइनस प्लस करेंगे, प्लस में सात माइनस तीन का होल स्क्वायर, तो बचा माइनस चार का स्क्वायर और प्लस में चार का स्क्वायर, तो यहाँ से आपका चार रूट दो आ गया, ठीक है ना। ये आपका ऑप्शन है पक्का आता है, ऑप्शन सी में रहता है। कहते हैं कि एक्स अक्ष पर, है ना, है ना, एक्स अक्ष पर स्थित किसी बिंदु के निर्देशांक का मान क्या होगा। एक्स अक्ष पर पूछा गया, हो सकता है आपके एग्जाम में वाई अक्ष पूछ ले, है ना, लेकिन एक्स अक्ष पर जब स्थित होता है, आप पूरा वीडियो देखने के बाद आप खुद बोलेंगे हाँ सर इंपॉर्टेंट सब क्वेश्चन था। एक्स अक्ष पर स्थित बिंदु का निर्देशांक होता है एक्स कोमा जीरो। अगर पूछा जाए कि वाई अक्ष पर स्थित क्या होगा, तो वाई अक्ष पर होता है जीरो कोमा वाई, है ना, जीरो कोमा वाई। अगला क्वेश्चन ध्यान से देखिएगा, किसी बिंदु की एक्स अक्ष से दूरी उस बिंदु की क्या कहलाती है। किसी बिंदु की एक्स अक्ष से दूरी आपको पता होगा, एक्स अक्ष से दूरी को हम क्या बोलते हैं? बोलिए जल्दी से। हाँ एक्स अक्ष से दूरी को हम बोलते हैं वाई निर्देशांक, वाई निर्देशांक या वाई निर्देशांक के जगह पर हम रखते हैं कोटि, वाई निर्देशांक या कोटि। अब अगला क्वेश्चन पढ़िए, कोस 90 डिग्री माइनस थीटा बराबर क्या होता है? तो कोस 90 डिग्री माइनस थीटा बराबर होता है साइन थीटा। क्या होता है? कोस 90 डिग्री माइनस थीटा बराबर साइन थीटा। हो सकता है आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन नहीं पूछ के ये पूछ ले कि कोट 90 डिग्री माइनस थीटा बराबर क्या होता है, तो आप कहना कि टेन थीटा होता है। हो सकता है आपके एग्जाम में पूछ ले कि सेक 90 डिग्री माइनस थीटा बराबर क्या होता है, लेकिन एक क्वेश्चन यहाँ से रहेगा, ठीक है कि एक क्वेश्चन यहाँ से रहेगा, ठीक है। आप आप इसको अच्छे से गिन लीजिएगा क्वेश्चन, है ना। और आप जब आप अगर आपका एग्जाम हो जाएगा, अगर आपको ऐसा टाइम मिले तो अगर किस वीडियो को, है ना, तो आप इस वीडियो से जरूर मिला लीजिएगा, क्वेश्चन पक्के मिलेंगे। अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है, वन माइनस टेन स्क्वायर यानी वन माइनस वन का स्क्वायर और वन प्लस वन का स्क्वायर। इसका आंसर पता है कि one minus one, one plus one, इसका आंसर जीरो होता है, सबको मालूम है। उसके बाद अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि वन बाय साइन थीटा बराबर क्या होगा, ठीक है ना। तो वन बाय साइन थीटा बराबर कॉस थीटा होता है, है ना, sorry one by sine theta बराबर कोसेक थीटा होता है, है ना। और हो सकता है आपके एग्जाम में ऐसा पूछा जाए, है ना, कि वन बाय सेक थीटा बराबर क्या होता है, वन बाय टेन थीटा बराबर क्या होता है, ऐसा पूछा जा सकता है ना। लेकिन एक क्वेश्चन इसमें से रहेगा, ठीक है। तो इसका आंसर आप लोग कमेंट बॉक्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या लिखा गया है, sine square theta plus cos square theta बराबर क्या होगा, ठीक है ना। जितना आसान है उतना बार बार पूछा भी जाता है। कहते हैं बच्चों साइन स्क्वायर थीटा और प्लस कॉस स्क्वायर थीटा बराबर वन होता है। या फिर है ना, ऐसा हो सकता है आपसे पूछ ले कि साइन स्क्वायर ए और प्लस कॉस स्क्वायर ए, या फिर ऐसे पूछ ले कि साइन स्क्वायर में तीस डिग्री प्लस में कॉस स्क्वायर में तीस डिग्री। तो आपको बस ये देखना है कि थीटा सेम है ना, थीटा यहाँ पर ए ए है ना, यहाँ पर तीस तीस है ना, तो इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर हमारा वन हो जाएगा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, वन प्लस का tan square theta, one plus tan square theta बराबर क्या होता है, बराबर होता है कौन, है ना, one plus tan square theta बराबर क्या होता है, सेक स्क्वायर थीटा। क्या होता है, सेक स्क्वायर थीटा, है ना। यहाँ से भी क्वेश्चन आपके बनेंगे कि वन प्लस टेन स्क्वायर बराबर सेक स्क्वायर थीटा, सीधा सीधा आपका क्वेश्चन पूछा जाता है, आपको ऑप्शन देखने में खाली, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या लिखा गया है कि one minus cos square theta बराबर बच्चा जी क्या होगा बताओ, one minus cos square theta, तो आप बोलोगे सर वन माइनस कॉस दिया है ना, तो बाहर निकलेगा हमारा साइन थीटा, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिए, टेन दस और टेन अस्सी, इसको करेंगे तो वन होगा और यहाँ भी करेंगे तो वन, तो इसका मान क्या होगा, इसको अगर सीधे पूछा जाए Objective में तो इसका आंसर क्या लिखेंगे, वन होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, उनचालीस नंबर क्वेश्चन है कि कॉस अड़तालीस और साइन में, कॉस अड़तालीस और साइन में बयालीस, इसका मान क्या होगा। तो मैंने आपको बताया था, ध्यान रखिए यहाँ पर दो क्वेश्चन हम बता रहे हैं। पहला क्वेश्चन बता रहे हैं कि टेन का 26 डिग्री बटे कोट का चौंसठ डिग्री, यही क्वेश्चन रहेगा, इसका आंसर वन लिखिएगा, ठीक है ना। हो सकता है कि इसका मान थोड़ा सा चेंज हो जाए और यहाँ पर टेन के जगह में कुछ भी कर दे, अगर अगर हमारा बटे में है तो आंसर वन होगा, अगर माइनस में है जैसा दिया गया तो आंसर जीरो होगा। अगर दो दे करके पूछे कि साइन का बताओ बावन डिग्री और कॉस का बताओ अड़तालीस डिग्री, तो इसका आंसर फिर दो हो जाएगा, ठीक है ना। तो इसको याद रखना है आपको, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखो, वन प्लस कॉट स्क्वायर है, ये क्वेश्चन दोनों पाली में से एक पाली में रहेगा, है ना, या फिर ऊपर नीचे कुछ हो सकता है ना, अगर जो ऊपर होगा वही आंसर देना है आपको, ठीक है, जो रहेगा ऊपर में वही आंसर देना है, जैसे कॉट है तो कॉट देना है।
ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिएगा ना, अगला क्वेश्चन है nine sec square A minus nine tan square A. ये क्वेश्चन एग्जाम में रहेगा, दोनों पाले में से किसी एक पाले में, लेकिन यहाँ पर चेंज हो सकता है। नौ कॉमन लेंगे तो सेक स्क्वायर ए और माइनस में लिखेंगे टेन स्क्वायर ए बराबर नौ गुना वन बराबर में आंसर नौ हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन ध्यान से देखना, टू टेन नीचे हमारा प्लस दिया गया, अगर हमारा नीचे प्लस दिया गया तो टू टेन तीस का मान होता है वन बाय रूट थ्री और प्लस है ना one plus one plus tan तीस का मान होता है वन बाय रूट थ्री का होल स्क्वायर बराबर लिखेंगे दो बटा रूट तीन हो गया। नीचे हमारा देखेंगे यहाँ से निकलेगा हमारा तीन, क्या निकलेगा तीन, और यहाँ बचेगा वन, तीन प्लस का एक यानी चार, तो दो बटा रूट तीन गुना करेंगे, तीन ऊपर गया चार नीचे गया, तो ये कट क्या है दो बार में और ये कटा रूट तीन बार में, तो रूट तीन बटा दो किसका मान है, रूट तीन बटा दो साइन साठ का मान है। तो अभी आप याद कर लीजिए कि अगर ये क्वेश्चन पूछा जाता है और ऊपर हम देखो नीचे अगर प्लस है तो साइन साठ, अगर प्लस है तो क्या होगा बताइए, अगर अगर हमारा प्लस दिया गया है तो साइन साठ होगा, प्लस दिया गया है तो इसका ऑप्शन खोजेंगे साइन साठ, अगर माइनस दिया रहेगा तब टेन साठ, माइनस दिया रहेगा तब टेन साठ होगा, ठीक है ना। आगे बढ़ जाए, यस अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन देखिए, यदि कॉस है ना, कॉस ए बराबर एक्स है तो साइन ए बराबर क्या होगा, ये भी क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है, ध्यान रखिएगा। हम आपको है ना फार्मूला पढ़ाए होंगे <clears throat> कि साइन ए बराबर होता है रूट के अंदर one minus cos square A बराबर लिखेंगे one minus cos square A बोला ना, तो कॉस का मान एक्स है तो one minus one minus x square A बोलेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन ध्यान से देखिए, टू टेन तीस डिग्री और वन माइनस टेन स्क्वायर तीस डिग्री है ना, तो इसका आंसर हम सीधा बोले थे आपको कि टेन साठ लिखिएगा ना, इसका आंसर क्या होगा टेन साठ, अगर प्लस रहेगा तो साइन साठ हो जाएगा, अगर है ना सर इसको करके देख लीजिए, आइए करके देखते हैं। टू गुना टेन तीस का मान वन बाई रूट थ्री होता है, वन माइनस टेन तीस का मान वन बाई रूट थ्री का होल स्क्वायर होता है, बराबर लिखेंगे <laughs> टू है ना, टू गुना रूट थ्री तो टू बाई रूट थ्री हो जाएगा, नीचे यहाँ पर देखना वन माइनस एक बटा तीन हो जाएगा, इसका एलसीएम देख लेंगे हम लोग स्पीड में, तो दो रूट तीन हो गया, इसका एलसीएम हो गया तीन, तीन और माइनस एक में दो बचा, तो लिखेंगे दो रूट तीन और गुना तीन गया ऊपर, दो नीचे, दो दो कट गया, यहाँ से रूट तीन बार में। अच्छा रूट तीन किसका मान है, तो रूट तीन हमारा टेन साठ का वैल्यू है, ठीक है ना, तो टेन साठ का वैल्यू हमारा होगा रूट तीन, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन में आपको पूछा गया कि एक छड़, एक छड़ की लंबाई, ये हमारा छड़ है, और उसकी छाया की लंबाई, और उसकी छाया, और उसकी छाया, छाया ये होता है, छड़ ये होता है और छाया ये होता है, ध्यान रखिएगा एकदम पक्का ये क्वेश्चन आता है कि छड़ यहाँ पर है, छड़ यहाँ पर और छाया यहाँ पर। अगर छड़ का है ना यहाँ पर अनुपात दिया गया एक अनुपात रूट तीन, इसका मतलब ये हुआ कि छड़ एक है और छाया हमारा रूट तीन है। तो ये बताइए कि थीटा का मान क्या होगा ना, तो यहाँ आपको बताना है कि थीटा का मान क्या होगा, तो थीटा का मान हो जाएगा हमारा टेन थीटा में लेते हैं तो पी बटा बी यानी कि one by root three, one by root three होता है तीस डिग्री का मान, किसका होता है तीस डिग्री का, तो यहाँ पर आंसर बोलेगा तीस डिग्री। अगला क्वेश्चन पढ़िए, यदि किसी ऊर्ध्वाधर स्तंभ की लंबाई, ऊर्ध्वाधर स्तंभ ऐसे होता है कि लंबाई।
ऊंचाई दिया, सॉरी, यदि किसी ऊर्ध्वाधर स्तंभ की ऊंचाई ज़मीन पर उस स्तंभ की छाया, ये स्तंभ की छाया है, स्तंभ की छाया की लंबाई की रूट तीन गुनी है, यानी छाया अगर आपका एक है तो इसका रूट तीन गुना यहाँ पर है, रूट तीन गुना है तो सूर्य का उन्नयन कोण बताइए। तो प्यारे बच्चों सूर्य का उन्नयन कोण आराम से निकालें, मान लेंगे थीटा, ये हमारा वन है यहाँ पर, है ना, तो ये आपका पी हो गया, ये आपका बी हो गया। तो हम यहाँ क्या लिखेंगे कि टेन थीटा बराबर पी बटा बी, पी का मान रूट तीन है बटा एक, तो आप, है ना, तो आप मुझे बताइए कि टेन थीटा बराबर रूट तीन है तो थीटा का मान क्या होगा, तो थीटा का मान साठ डिग्री होगा, बात खत्म है। अगला क्वेश्चन देखिए जो इंपॉर्टेंट है कि यदि यदि वृत्त की त्रिज्या सात सेंटीमीटर है तो उस उस है ना, तो उस अर्धवृत्त उस अर्धवृत्त की परिमिति क्या होगी। यदि यहाँ पर लिखा जाता है, सॉरी यहाँ यहाँ लिखा होता है कि अर्धवृत्त, यदि अर्धवृत्त की त्रिज्या सात सेंटीमीटर है तो उसकी परिधि कितनी होगी। ये क्वेश्चन एकदम ऑप्शन के साथ सब कुछ एकदम सीधा पूछा जाता है कि यदि अर्धवृत्त की त्रिज्या सात है तो उसकी परिधि छत्तीस होगी। हम कई बार बता चुके हैं, अगर सात है तो छत्तीस होगी। सर बोलोगे सर कैसे होगी, तो देखिए फार्मूला होता है पाई सॉरी है ना, R into pi plus two, इसका फार्मूला होता है, है ना। आर का मान है सात गुना पाई का मान बाईस बट्टा सात और प्लस में दो लिखेंगे बराबर सात गुना, अगर यहाँ लिखेंगे सात तो बाईस और प्लस में सात दूनी चौदह हो जाएगा एलसीएम, ठीक है, बराबर लिखेंगे सात गुना छत्तीस बटा सात, सात सात कट गया तो छत्तीस सेंटीमीटर निकल गया। ये होता है अर्धवृत्त का परिमाप, R into pi plus two, ठीक है ना। तो छत्तीस हमारा निकलेगा, इसको सीधा याद कर लीजिएगा आप, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, अगला क्वेश्चन क्या लिखा गया है कि किसी वृत्त पर बाह्य बिंदु से कितनी स्पर्श रेखा खींची जा सकती है। ये क्वेश्चन कॉमन है जो बार बार पूछा जाता है। किसी वृत्त पर बाह्य बिंदु से कितनी स्पर्श रेखा, तो दो स्पर्श रेखा खींच सकते हैं। वृत्त पर पूछे कितनी खींच सकते हैं, तो वृत्त पर हम खींच सकते हैं अनंत, वृत्त पर अनंत। वृत्त के एक बिंदु से, वृत्त के एक बिंदु से कितना खींच सकते हैं, तो वृत्त के एक बिंदु से केवल एक खींच सकते हैं। वृत्त के, है ना, वृत्त के भीतरी बिंदु से, वृत्त के भीतर, है ना, भीतर स्थित किसी बिंदु से, तो भीतर से हम जीरो खींच सकते हैं, एक भी नहीं खींच सकते हैं, ठीक है ना। चलिए यहाँ देखते हैं अगला क्वेश्चन क्या लिखा गया है। सॉरी जी, है ना, अड़तालीस क्वेश्चन ही है, एक सेकंड और होना चाहिए था, अड़तालीस क्वेश्चन है। चलो सॉरी बच्चों, है ना, अड़तालीस क्वेश्चन है, यहाँ पर दो क्वेश्चन और होना चाहिए था, ठीक है ना। तो दो क्वेश्चन मुझे और लिखना पड़ेगा। मान लीजिए कि यहीं पर मैं लिख देता हूँ दो क्वेश्चन की, है ना, उनचास नंबर क्वेश्चन में कि वृत्त की, है ना, वृत्त की सबसे बड़ी जीवा बताइए ना, सबसे बड़ी जीवा, सबसे बड़ी जीवा, मैंने दो क्वेश्चन लिखा था बच्चों, पता नहीं सर डिलीट हो गया क्या, है ना। सबसे बड़ी जीवा क्या है, तो वृत्त की सबसे बड़ी जीवा क्या है, ये उनचास नंबर क्वेश्चन है। और अगला क्वेश्चन नंबर, है ना, पचास है कि अर्धवृत्त है ना, अर्धवृत्त के केंद्र पर, अर्धवृत्त के केंद्र पर बना कोण होता है, केंद्र पर बना कोण होता है, बना कोण होता है। तो मेरा बच्चा, है ना, कहते हैं कि वृत्त की सबसे बड़ी जीवा जो है उसे हम व्यास कहते हैं, और अर्धवृत्त के केंद्र पर बना कोण कितना डिग्री का होता है, नीचे कमेंट बॉक्स में लिखना, ठीक है ना। तो प्यारे बच्चों आपने देखा कि 50 क्वेश्चन मैंने इस वीडियो में बताया आपको, 50 में से आपकी हर पाली में, पहली और दूसरी दोनों पाली में 15-15 क्वेश्चन फिक्स रहेंगे, ठीक है ना। 15-15 प्रश्न आपके एग्जाम में पक्का रहेंगे। बस आप इसको खूब अच्छे से एक बार दो बार अच्छे से देख लेना बच्चों। हाँ, लेकिन मान वगैरह थोड़ा सा चेंज हो सकता है, जैसे मैंने बताया वहाँ पर अगर आपसे पूछा गया है कि एक्स अक्ष पर स्थित बिंदु का निर्देशांक, तो हो सकता है आपके एग्जाम में पूछे कि वाई अक्ष पर, जैसे मैंने पूछा ना, जैसे यहाँ पर आया है कि माइनस चार और तीन किस चतुर्थांश में, तो हो सकता है पूछे आपसे माइनस दो और माइनस दो किस चतुर्थांश में है, तो ये थोड़ा सा चेंज हो सकता है, लेकिन क्वेश्चन एकदम, और ये वाले क्वेश्चन जो फैक्ट वाले वन पॉइंट वन के, 1.1 के जो क्वेश्चन है फैक्ट वाले, ये क्वेश्चन एकदम चेंज नहीं होंगे, जैसे फैक्ट दिया गया सेम टू सेम ऐसा पूछा जाएगा। जैसे देखो ध्यान से, पाई कौन संख्या है, बाईस बटा सात कौन संख्या है, ये दोनों क्वेश्चन, ये है ना अभाज्य संख्या का मौसम, ये क्वेश्चन, दो अभाज्य संख्याओं का ना, दो दो क्रमिक सम संख्या का मौसम, दो परिमेय संख्याओं के बीच कितनी परिमेय संख्या है ना, ये सब क्वेश्चन फैक्ट वाला, ये एकदम सेम टू सेम बिना मान चेंज किए पूछा जाएगा। तो आप इस वीडियो को पूरा देख लें। आप पहले बताइए ये वीडियो आपके लिए कितना लाभदायक है। अगर आप एक बहुत अच्छे हैं तो आपका 50 में 50 सही हुआ होगा, अगर आप थोड़े से मीडियम है तो आपको 30-40 सही हुआ होगा, अगर आप कमजोर बच्चे हैं तो आप इस वीडियो को दो बार तीन बार देखें। और हाँ, आपका एक शेयर से अगर कोई बच्चा पास कर जाता है तो आप सभी अपने दोस्तों में जितने व्हाट्सअप टेलीग्राम ग्रुप चलाते हैं हर जगह शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए। इसका पार्ट टू बहुत जल्दी आएगा, ये हमारा पार्ट वन था, ठीक है ना। दो वीडियो कम से कम चाहिए ऐसा, अभी तक हम लोग पहुंच चुके हैं दसवां चैप्टर तक, तो ये है ना कम से कम एक वीडियो और चाहिए, तो दो वीडियो आपको मिलेगी जहां से आपके एग्जाम में लगभग पंद्रह से बीस क्वेश्चन तो आपके फिक्स आ जाएंगे, ठीक है ना। तो लव यू जी, नीचे कमेंट करना वीडियो आपको कैसा लगा। धन्यवाद आप सभी का, बहुत बहुत धन्यवाद।